समस्कार, आज मैं बात कर रहा हूँ मामा जी की घोसनाओं की, इन्हें घोसनावीर की वजाए घोसना जीवी मुख्यमंत्री कहें तो ज्यादा अच्छा होगा, पिछले 15 साल में इन्होंने जो घोसनाओं करी हैं उसमें से 22,000 घोसनाओं गाया थी, उन पे कोई काम नहीं चुनावी साल है, धड़ा-धड घोसनाओं कर रहे हैं, मैं इनके बारे में एक बात कहना चाहता हूँ कि बेमानी इनका धर्म है, ये नेता बड़े बेसर्म है, बोल देते हैं धड़ा-धड जूट, जब देखते तवा गरम है, तो सिर्फ घोसना जीवी मुख्यमंत्री ब ये मद्यप्रदेश की सिवराज सर्म है, वो करजे का पैसा कहां खर्च हो रहा है, कौन सी घोसनाओं उस करजे के पैसे से पूरी हुई है, जबकि मद्यप्रदेश में नदियां है, जंगल है, पहाड है, तमाम तरह की खंजच संपदा है, उसके बावजूद इतना करजा म अद्यप्रदेश में लादा जा रहा है, और घोसनाओं पर घोसनाओं करते जा रहे हैं, किसी घोसनाओं पर कोई काम नहीं हो रहा है, तो सिवराज जी, एक तो ये कि आपने जो इतना करजा ले रखा है, प्रति दिन पांच सो करोर, वो करजे का हिसाब भी दीजिए, और जितनी घोसनाओं किये हैं, 22 अज्यार घोसनाओं अभी तक जमीन पर नहीं उत्री हैं, वो कब होंगी ये भी बताईए,